Hey everyone, good morning. कैसे हो आप सभी? Laddu की खुशी देखो। Laddu good morning. तो गुड घर से आने के बाद पहली सुबह है हमारी, और Laddu अभी जानने लायक हो गया।
आने के बाद।
घर गया था इतना नहीं जानता था, अब घर पे हमको एक महीने हो गया तो सारी चीज़ों को देख रहा है, जैसे इसको देख रहा है, इसको देख रहा है, बहुत सारी चीज़ों को देख रहा है। कल तो इतना रोया था, ये इतना रोया था, पाँच छः घंटे रोया था ना, आंखें कैसी हो गई थी इसकी बहुत।
और क्या?
हमें हमने इसकी दो बार नज़र उतर उतारी उतरवाई थी फ़ोन पर किसी से, बट ये फिर भी रोना बंद नहीं किया इसने। बट फाइनली अभी ठीक है, अब आगे पता चलेगा। Laddu Laddu देखो पापा पर नज़र है उसकी, देखो पापा पर नज़र है उसकी, देखो तो। हेलो इधर तो देखो जा।
हाँ ये गए हैं जानू।
और ये कर रहे हैं पंखा साफ, और मैंने मशीन लगा दी है, मैंने किचन का सारा काम कर लिया है, अभी एक और सब्जी बनाना बाकी है। हो गया एकदम चमक गया।
वो दे दो वो दे दो वो।
तो गीले कपड़े से पहुंचने के बाद अभी ये सूखे कपड़े से साफ करेंगे। अभी इनसे मैं करवा लेती हूँ ये सारी चीज़ें। किचन का मैंने सब कुछ कर लिया है, चाय पानी हो गया है, लक्ष्य का टिफ़िन बना दिया है, लक्ष्य चला गया है स्कूल। और चलिए अभी तो बहुत सारा काम करना है, ये पर्दे की रॉड वगैरह साफ करनी है, अभी उसमें चद्दर वगैरह वॉश हो रहे हैं क्योंकि कल हम आए थे ना तो हमने चद्दर वगैरह चेंज करे थे। अभी रूम की हालत ये हो रखी है, देखो ये उस वाले रूम की भी बहुत गंदी हो रखी है, तो चलिए कर लेते हैं काम।
मेरी हालत आप
लोग देख सकते हो कैसी हो रखी है। रात में बस सिर्फ फेस वॉश किया था, सुबह उठते ही ब्रश वगैरह करके फिर मैंने किचन में खाना बनाया। और आज हमने बनाई थी लौकी की सब्जी, जो कि मैं घर से लेके आई थी मम्मी के यहाँ से, और इतनी अच्छी बनी है वो लौकी की सब्जी, यानी कि एकदम घुल गई तुरंत। और यहाँ से हम लौकी लेके आते हैं ना तो एकदम खड़ी खड़ी रखी रहती है, एकदम घुलती ही नहीं है, पता नहीं क्यों, शायद वो इंजेक्शन की होती होगी। तो चलिए हम चलते हैं, पानी बंद करके आते हैं। तो पतिदेव का टिफ़िन हो चुका है तैयार। मैंने बनाई थी लक्ष्य के लिए काय की सब्जी, लौकी की, और उसके बाद मैंने चने की सब्जी भी बनाई है दाल डाल के। तो अभी इनको दे देते हैं। ये इनके शूज एंड सॉक्स, घर का झाड़ू पोंछा कुछ भी नहीं हुआ, और हेमा है नहीं, है ना, वो अभी सात पाँच छः दिन बाद आएंगी। तो कल से बड़ी प्रॉब्लम आ रही है बहुत ज़्यादा, क्योंकि बर्तन मुझे ही साफ़ करने पड़ रहे हैं और बेबी को सर्दी हो रही है। और अभी तो कपड़े भी वॉश हो रहे हैं, झाड़ू पोछा लगाऊंगी, ये पहुंच जाएंगे ऑफिस। देखो कपड़े अभी वॉश हो रहे हैं, देखो ये कंबल वगैरह डला हुआ है।
टिफिन रखो तुम यहाँ कुछ ना।
कहाँ है आपका बैग?
टिफिन रखो बैग बैग वो पता है।
गाड़ी से जाओ या बाइक से? बाइक से, ठीक है। हाँ ये रही चाबी, काय की, गाड़ी की बाइक की? बाइक से जा रहे हो, लो
बाइक की यार मैं अभी मेरे उसमें यहाँ टंग रही थी।
ये रख दिया। लेकिन अभी मैं नहीं नहाई, बेबी नहीं नहाया, बेबी मेरा सो रहा है।
चलिए इनको हम विदा कर देते हैं, उसके बाद घर का सारा काम करूँगी, बहुत लेट।
अरे वो मैं बंद कर लूँगा चाबी ढूंढो।
तो फाइनली इनकी चाबी मिल गई है, ये जा रहे हैं बाइक से। पता है मुझे कितना टाइम लगेगा? आप बताओ कितना लगेगा? अभी तो कपड़े वॉश करने दो तीन बार और, है ना?
शाम
शाम तक हो पाऊँगी फिर ही। पहले बेबी उठ जाएगा तो बेबी को नहला दूँगी, वरना लेट हो जाएगा वो, ना?
कपड़े वपड़े डले रहने देना।
हाँ।
अपना काम वैसा ज़रूरी है। आराम कर लेना ज़्यादा नहीं।
अच्छा। ठीक है ठीक है। देखो अभी बेड वेड तो सही हो गया है और वैसे भी सब कुछ सही हो गया है, पंखा वंखा सब कुछ, ये सब कुछ हो गया। स्टोर रूम भी मैंने अभी सामान ऐसे सेट करके ऐसे ही रख दिया ऊपर, नीचे से एकदम क्लीन हो गया स्टोर रूम। अभी मैंने स्टोर रूम को वॉश किया था, इसलिए अभी मैंने फ़ैन ऑन कर दिया है, ये सूख जाएगा और अभी कपड़े भी वॉश हो जाएँगे। देखो ये कंबल डला हुआ है, हम घर लेके गए थे ना, ये कंबल डला हुआ है, ज़मीन एकदम ठंडी है, मैं स्लीपर पहन के घूम रही हूँ। कल आप लोग देख सकते हो कैसी हालत हो रखी है, अभी नहाई भी नहीं हूँ, नहाऊंगी आराम आराम से क्योंकि इनका ऑफिस जाना भी ज़रूरी है। बहुत टाइम से ऑफिस का काम तो कर रहे थे गांव में, बट जो ऑफिस में होता है वो गांव में नहीं हो पाता, घर पे नहीं हो पाता। तो मैं उनसे बोल रही हूँ आप आराम से आना, वैसे जल्दी आ जाते हैं बेबी की वजह से, बट आराम से ही आना, ठीक है, काम कंप्लीट करके। अगर वहाँ टाइम पास करना है ऑफिस में तो, तो घर पे आ जाना, अगर काम करना है तो फिर काम करना। हाँ
टाइम पास कोई करता है? दूसरे का काम टाइम पास ही लगता है।
चलो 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 चलो, इधर बोल दो हेलो।
हेलो बाय।
लगेगा दिल नहीं लगेगा सच में,
कैसी पागल औरत मैंने
बट काम में ही निकल जाएगा सारा दिन। आदत हो गई है यार साथ रह के, कभी कभी मैं सोचती कुछ ज़्यादा ही आदत हो गई है, इतनी होनी नहीं चाहिए, है ना।
हाँ चलो चलो चलो।
चलो हे एवरीवन, समय हो रहा है साढ़े पाँच बजने वाले हैं, पाँच मिनट की देरी है।
चलो बाय।
झाड़ू पोछा खाना पीना, बाहर से कपड़े भी आ गए जो मैंने वॉश करे थे, चद्दर वगैरह, और हमारे कुछ कपड़े थे वो अभी वॉश हो रहे हैं, कुछ कपड़े बाहर डले हैं रेलिंग पे। लक्ष्य इधर पढ़ाई कर रहा है और मैं लड्डू को दिखा देती हूँ आप लोगों को। तो ये रहा हमारा लड्डू जो कि अकेला अकेला खेल रहा है, लेकिन घर से आया ना तब से चीखें मार मार के रो रहा है अचानक से, पता नहीं क्यों। आज मैंने लड्डू को नहलाया था दो दिन बाद, क्योंकि परसों नहीं नहाया था, कल भी नहीं नहाया था, आज मैंने नहला दिया। मैं भी नहा ली हूँ, कपड़े अभी तक वॉश हो रहे हैं। क्यों लड्डू, क्यों लड्डू, क्यों लड्डू बेटा, लड्डू ने आज पानी पिया। और थोड़ी देर पहले ही मैं नहा के आई हूँ और आज मैंने हेयर वॉश भी कर ली है क्योंकि हेयर बहुत गंदे हो गए थे, बहुत ज़्यादा सफाई करी थी ना। और आज मैंने बैठ के पहली बार पोंछा दिया है, लड्डू हो गया उसके बाद। हाँ, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई थी, बहुत टाइम लग गया था मुझे पोंछा लगाने में, क्योंकि लड्डू भी पाँच महीने का कंप्लीट हो गया है, तो अभी भारी काम मैं करने लगी हूँ। जैसे कि आज कपड़े मैंने ही वॉश करे हैं, लेकिन आराम आराम से कर रही हूँ फिर भी, क्योंकि मैं क्या होता है ना, पैरों के बल बैठती हूँ तो बहुत ज़्यादा यहाँ टाँकों में ना बहुत ज़्यादा एकदम वजन पड़ता है और दर्द होने लगता है।
तो बस अभी अनिल तो लेट ही आएँगे। अभी मैंने बाथरूम दोनों क्लीन कर दिए हैं और <clears throat> अभी कपड़े वॉश हो रहे हैं। बस अभी सुखाने डाल दूँगी, उसके बाद मैं फ्री हो जाऊँगी। कमर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। अनिल मना करके गए थे कि ज़रूरी नहीं है सारे कपड़े एक साथ वॉश मत करना, बट गीले हो चुके थे तो मैंने सोचा चलो लगे आता हूँ, ये भी मैं वॉश कर देती हूँ। तो अभी बेबी के लिए पानी ठंडा हो रहा है, फिर इसके लिए दूध बनाऊँगी और उसके बाद दूध पिला के इसको थोड़ा इसके साथ अगर ये सोता है तो मैं भी अपनी कमर सीधी कर लूँगी, वरना कोई दिक्कत ही नहीं है। सुबह से उठी हूँ ना लक्ष्य के लिए टिफ़िन बनाने के लिए, तब से एक मिनट के लिए नहीं बैठी मैं, एक मिनट के लिए नहीं बैठी। क्योंकि वैसे तो अनिल हेल्प करवा देती, बट मैंने बोला कि आप ऑफिस चले जाओ, क्योंकि ऑफिस का इतना ज़्यादा वर्क अभी पेंडिंग डला हुआ है और घर से नहीं हो पाता है, इसलिए वो चले गए हैं ऑफिस। बाहर दरवाजे वगैरह सब कुछ अच्छे से कर दिया और अभी मेरे दो बैग हैं वो अभी मैंने नहीं निकाले, उनमें से कपड़े, लक्ष्य के कपड़े, इनके कपड़े, वो मैं आराम से निकाल दूँगी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। और मम्मी ने आज जो चने की सब्ज़ी मेथी की रखी थी, चने की बना ली है, चने की थोड़ी सी बाकी है। मम्मी ने ना चने और मेथी की सब्ज़ी दोनों कट करके रख दी थी, इसलिए तो अभी शाम में अनिल बोल रहे थे मेथी आलू बना लेना, तो अगर टाइम होगा तो इनके आने से पहले बनाऊंगी, वरना मैं ये आ जाएंगे तभी बनाऊंगी, क्योंकि इनको मेथी आलू की सब्ज़ी बहुत पसंद है। मैं मतलब हरी सब्ज़ी बहुत पसंद है इनको, मुझे ज़्यादा नहीं है, बट चने की सब्ज़ी मुझे बहुत पसंद है, बिना छौंका वाली, छुकी हुई नहीं, वो आता है ना आटा डाल के और मूंग दाल डाल के हरी मिर्च डाल के बनती है, वो वाली मुझे बहुत पसंद है। और आज मैंने बहुत खाई थी और मैंने आज बाजरे की रोटी बनाई थी गेहूं मिक्स करके, क्योंकि मम्मी ने थोड़ा सा आटा भी रख दिया था बाजरे का। और मिर्ची का अचार भी डालना है, आज मुझे टाइम नहीं है, शायद कल या परसों डालूंगी। मम्मी ने राई रख दी है भाभी ने, तो सरसों भी रख दी है और राई भी रख दी है, तो अभी तो राई से डाल लूँगी अचार, उसके बाद सरसों भी रख दी है। अब नेक्स्ट टाइम मुझे जब भी अचार बनाना होगा तो सरसों से पहले राई बना लूँगी और उसके बाद मैं अचार डाल दूँगी। और अजीब से अजीब सा लग रहा है घर से आई हूँ, वैसे आज तो बिजी ही थी तो क्या अजीब लगेगा, बट मतलब टाइम ही नहीं मिला याद करने के लिए। चलिए Laddu मेरी तरफ देख रहा है, मैं उसका पानी ठंडा हो गया, दूध बना देती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। तो आज Laddu हमारा नहाया नहीं है, आज मैंने इसके ऐसे कपड़े चेंज कर दिए हैं और Laddu हो गया है रेडी। <laughs> रेडी रेडी। Laddu बहुत रोने लगा है पहले की तरह। क्यों Laddu? पहले की तरह बहुत रोता है, सोते सोते रोता है, सोते जागता है तब रोता है,
गली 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 आयो आयो भैया आ गए।
भैया को देख के हंसता है,
टुक टुक टुक।
बहुत हंसता है। लो अपना पकड़ो, अपने मुंह में दे लो, लो लो लो, अरे लो लो, हम्म
मैं स्कूल से आ गई, स्कूल से, स्कूल से।
लो दे लो मुंह में, देखो कोशिश करेगा मुंह में देने की।
और मुंह में दे लिया।
दे ली दे ली दे ली मुंह में, अपने हाथ से दे ली। इसके दांत आ रहे हैं, देखो कैसे कर रहा है, दांत आ रहे हैं इसको, दांत आएंगे है ना, आएंगे ना दांत, आएंगे ना बेटा, आएंगे ना बच्चा।
लक्ष्य जल्दी से कपड़े पहन लो। लक्ष्य स्कूल से आया है, नहाया है, स्कूल नहा के नहीं जाता है, आके नहाता है ये स्कूल से, क्योंकि सुबह बहुत सर्दी पड़ती है तो इस वजह से मम्मी ने भी मना किया, इसलिए मैं लड्डू को भी डेली नहीं नहलाऊँगी, इसके कपड़े चेंज करती रहूँगी। तो चलिए लक्ष्य के जो कपड़े हैं उनको मैं वॉश करके डाल देती हूँ, लड्डू के कपड़े उनको वॉश करके डाल देती हूँ। अभी किचन की टॉवल वॉश करके डाली है, पतिदेव का व्रत था, वो पूजा करके ऑफ़िस चले गए हैं। और आज बनाई थी मिक्स वेज सब्ज़ी जो कि लक्ष्य की फेवरेट है, चावल भी बनाए हैं। क्यों? अभी लक्ष्य भैया खाना खाएगा, बड़ा भैया खाना खाएगा, लड्डू कब खाएगा खाना? लड्डू कब खाएगा खाना भैया? कब खाएगा खाना? खाना नहीं जानता लड्डू, खाना नहीं जानता भी। नहीं जानता। <laughs> हटो पागल बच्चा। गुड इवनिंग एवरीवन तो आज मैंने बेबी को नहलाया था दो दिन बाद, क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम हो गया था, खांसी भी हो गई थी। दो दिन मैंने कोई भी ब्लॉगिंग नहीं करी थी। दो क्या तीन ही दिन हो गए थे, अभी रात का समय हो रहा है, यानी कि साढ़े नौ समथिंग हो रहे हैं, जब से मैं बेबी के पास ही थी। और आज मैंने बेबी को नहलाया था, सोया भी अच्छे से है वो। ये मैं कहाँ डाल रही हूँ? दूध ज़्यादा नहीं पिया है इसने, दूध में इसको प्रॉब्लम आ रही है, पता नहीं इसको दांतों में कुछ प्रॉब्लम है क्या है। तो अभी मैंने इसको ना वो दिया था, क्या कहते हैं वो बोलते हैं, वो घिस के देते हैं, जायफल जायफल दिया था दो दिन से। तो अभी इसको फ़र्क है थोड़ा जुकाम में, क्योंकि डॉक्टर के पास ये जुकाम खांसी के लिए पहले घर पर ही इलाज करना चाहिए, वरना बेबी को आदत लग जाती है। तो इस वजह से फिर हमने अवॉइड किया कि देखते हैं चलो। तो अभी हमारा बेबी एकदम सही है। और देखो इसका कैप ना छोटा हो गया, तो साइड में जी हाथ पैर चलाता है तो साइड में हो गया है, क्योंकि मैं इसको बहुत ज़्यादा ऊनी कैप नहीं लगा सकती, उसके जो माथा है ना उस पर बहुत ज़्यादा ना रेड रेड हो जाता है ऊन की वजह से, इसलिए मैं इसको कपड़े का लगाती हूँ ज़्यादातर, आपने देखा ही होगा। तो चलिए अब चलते हैं हम किचन में। अभी बेबी का दूध रखा हुआ है, मैं थोड़ा सा ही बनाया, थोड़ा ही बनाती हूँ, साठ एम एल नहीं अस्सी बनाया था, और उसमें से इसने दस एम एल पिया होगा, अभी ये बचा हुआ है, देखो सत्तर एम एल समथिंग ये बचा हुआ है। अभी लक्ष्य सो रहा है, देखो सो रहा है अभी भी, लाइट मैंने बंद कर दी थी, छोटी लाइट ऑन करी है। और लक्ष्य बोल रहा था बहुत टाइम से कि मम्मा ना भेलपूरी बनाना, तो भेलपूरी के लिए इतने टाइम से बोल रहा था, तो आज क्या था ना मैं इसलिए बना रही हूँ भेलपूरी। ये सारा सामान तैयार रखा हुआ है, मूंगफली के दाने भी हैं, ये प्याज आलू ये सब कट करके रखा है, हरी मिर्ची मैं नहीं कर रही हूँ कट, और चटनी बनाती हूँ हरी मिर्ची की थोड़ी देर में ही। और मैंने ये लाई भून ली है, क्योंकि थोड़ी रखी रखी वैसी हो जाती है ना तो कड़क में मज़ा आता है, और इसलिए तो आज क्या हुआ है ना कि सब्जी रखी हुई है, तो बस अनिल के लिए रोटी बनाऊंगी, वैसे वो भेलपूरी खा लेंगे, पर उस, उनको रोटी फिर भी चाहिए होती है। और ये बर्तन डले हुए हैं, और हमारी हेमा अभी नहीं आ रही है, जैसे कि वो छुट्टी पर है, वो गांव गई हुई है, तो बड़ी प्रॉब्लम आ रही है मेरे को बहुत ज़्यादा। और इसी वजह से ना बेबी को जुकाम खांसी हो गया, क्योंकि मैं पानी में काम कर रही हूँ ना, इस वजह से।
तो कोई दिक्कत नहीं, अब दो तीन दिन की बात है, तीन दिन बाद आ जाएगी, तीन या चार दिन और लगेंगे उसको। तो चलिए बना लेते हैं भेलपूरी, पहले बना लेते हैं चटनी, क्योंकि बेबी तो अभी खेल रहा है, अनिल गए हैं बाहर दूध लेने के लिए। मैं बेबी को उठाती हूँ, लक्ष्य को, और वो बेबी के पास जाता है पहले। बेबी उठ जाओ बेटा, चलो भैया को खिला लो बेटा, पूछ सारा दिन हो गया। चलो भेलपूरी बना रही है मम्मा, चलो उठो, चलो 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 आ जाओ, उठो उठो आ जाओ, आ तो जाओ, मुँह क्यों बना रहे हो, आओ मेरा बच्चा, आ जाओ, बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ। कैप लगा लेना, कैप कैप सर्दी लग रही है, कैप लगा लो। चलो बेबी के पास चले जाओ, याद कर रहा है कि भैया कहाँ गया, भैया कहाँ गया, याद कर रहा है, जाओ। किचन की हालत देखो, ये नमकीन वगैरह रखी हुई है इधर। बिग बॉस में किचन में काम करे, बिग बॉस ऑन कर लिया है मैंने, चालू हो गया है बिग बॉस भी अभी।
देख लो ये कितनी भीड़ होंगे।
और ये मैं अपने लिए बनाऊंगी, अभी मेरे लिए आइटम बचा हुआ है, ये लाई हैं, और ये इनके लिए और लक्ष्य के लिए ऑलरेडी बन चुकी है।
हम इतना खाएँगे?
नहीं खाओगे? रोटी भी बनाऊंगी तुम्हारे लिए, नहीं खाओगे रोटी?
मैंने कहा आ एक चीज कहूँ ऑन कैमरा, आज जैसी लौकी की सब्जी सड़ी हुई मैंने अपनी जिंदगी में नहीं।
हाँ हाँ हम्म यार तो उस दिन तुम तारीफ कर रहे थे।
उस दिन वास्तव में बहुत टॉप की बनी, बहुत टॉप की। आज ऐसी कि आज जिंदगी में पहली बार मैंने किसी टिफिन की सब्जी फेंकी है और वहां से ली है।
आ
जिंदगी में पहली बार हुआ है ऐसा।
इतनी बेइज्जती। और ये कैसी बनी है भेलपूरी?
बेइज्जती नहीं है, बिल्कुल बढ़िया।
चलो जल्दी से खा लेते, मेरा मूड ऑफ हो गया। चलो बिग बॉस स्टार्ट हो गया है।
तो हमारी भेलपूरी बनके हो गई है तैयार। तो आप लोग भी खा लीजिए, लेकिन अपने अपने घर पे, क्योंकि आप हमारे घर पे तो आ नहीं सकते।
तो भेलपूरी खा ली है सब लोगों ने, और अभी डालने जा रही हूँ मैं मिर्ची का अचार। तो ये है राई, मैंने मसाला भून लिया है, सौंफ वगैरह ले ली है, ऑयल भी गर्म कर लिया है हल्का, और फिर से करना है। ये पत्ते दे, मैंने ये वॉश करके रख दी थी, थोड़ी सूख चुकी है क्योंकि मैं दो दिन पहले डालने वाली थी, बट टाइम नहीं मिल पाया बेबी की वजह से। और मिर्ची चाहे कितनी भी ये ज़्यादा तीखी नहीं है, बट फिर भी तो बेबी की वजह से मैं हाथ नहीं लगा सकती, ये थोड़ी ख़राब है। तो ये पतिदेव ने थोड़ा वो करी है, मतलब इनमें ये किया है, चाकू से किया है ये। तो अभी मैं इनको भर देती हूँ, और उसके बाद अभी बेबी तो जाग रहा है, ये टीवी देख रहे हैं, और लक्ष्य ने भी पढ़ाई कर ली तो वो भी बेबी के पास ही है। तो चलिए मैं कर लेती हूँ, फिर सारे बर्तन मुझे इकट्ठे करके फिर से डालने हैं। इधर कितने सारे बर्तन हो चुके हैं देखते हैं, चलो कर लेते हैं। इनमें सब मसाला वगैरह मिक्स करके हम डाल देते हैं मिर्ची का अचार। तो अभी समय हो रहा है रात के बारह बज के तैंतीस मिनट। मेरी कमर में बहुत दर्द हो रहा है, अचार डल चुका है, थोड़ा सा बाकी है, ये मसाला बचा हुआ है, कल बनाऊंगी, क्योंकि इतना ना कमर दर्द कर रही है ना मेरी, बहुत से ज़्यादा। सब लोग सो चुके हैं, मैंने अपने लिए दूध बनाया है, तो बस दूध पी के मैं भी सोती हूँ। और मेरा ना इतनी हालत ख़राब है, कमर दर्द कर रही है, देखो नहा के आई हूँ तब से फेस भी नहीं देखा मैंने। आज फेस वॉश करने का भी दिल नहीं कर रहा, मैं नहीं कर रही।
बहुत ज़्यादा कमर दर्द कर रही है। दूध पी के सो जाती हूँ। दूध तो पीना पड़ेगा थोड़ा सा, वरना बेबी के लिए दूध नहीं निकलेगा। चलिए पी लेते हैं, फिर सो जाते हैं।
गुड मॉर्निंग लड्डू। जब मेरे बच्चे की नींद अच्छे से पूरी हो जाती है ना तो वो ऐसे खिलखिलाते हुए उठता है। ऐसे मेरे बेटे बेबी के गाल में डिम्पल पड़ता है। क्यूट लगता है मेरा बच्चा, क्यूट मम्मा का प्यारा बेटा। हम्म। मामी क्या बोल रही थी कि लड़की होता ना तो बहुत ज़्यादा ही क्यूट लगता, बहुत ज़्यादा ही क्यूट लगता है ना। पापा गई? पापा गई भैया स्कूल गई, पापा घूमने गई, मेरा लड्डू अकेला है भैया, अकेला है मेरा बच्चा। अपने पू के साथ लेटा हुआ है भैया, लेटा हुआ है मेरा बच्चा। बेबी बहुत प्यारा बच्चा है यार, बहुत परेशान होता है तभी तंग करता है, कभी कभी बहुत ज़्यादा कर लेता है रो रो के, है ना? है ना मेरा बच्चा? मुआ, मुआ, मुआ। अरे मेरे राजा, अरे मेरे राजा। ओ, ओ, वो बात कर रहा है। चलो काम करते हैं, सारा काम करते हैं। भैया का टिफिन तो बन चुका है, वीडियो एडिट हो चुका है, अपलोड हो चुका है, लाइव भी हो चुका है। और अब हम करेंगे काम, क्योंकि मम्मा सुबह की उठी, मम्मा को नींद भी आती, बट मम्मा की नींद पूरी नहीं हो पाती है। क्यों बेबी?
गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो अभी बनाने जा रही हूँ पराठे। सुबह में मैंने लक्ष्य के लिए बनाए थे आलू के पराठे और मैंने गैस ऑन कर दी है। ये बर्तन साफ़ हो चुके हैं, हेमा अभी तक भी नहीं आई है, आटा लग चुका है और ये पराठे बना रही हूँ, आपको दिखा देती हूँ। इसमें सारी चीज़ें मिक्स हैं। इसमें मैंने मूली भी डली थी दो तीन घर में, तो मूली भी मिक्स कर दी है। और गोभी की मैं बोल रही थी तो पत्ते मना कर रहे थे गोभी मत ऐड करो, ऐसे ही बना दो। तो पत्ते वाले टिफ़िन लेके नहीं जा रहे, घर पे ही खाना खा के जाएंगे, तो पराठे खा के चले जाएंगे। दो तीन चाय वगैरह उन्होंने पी ली है और उनके लिए मैंने चाय के साथ एक सिंपल वाला पराठा बना के रखा था, लेकिन उन्होंने खाया भी नहीं क्योंकि मैं भूल गई और उन्होंने देखा नहीं टिफ़िन। तो अभी बना लेती हूँ उसको मिक्स करके हम पराठे मूली आलू और सारी चीज़ों के, हरी मिर्ची, हरे धनिया, सौंफ, जीरा, लहसुन, अदरक, सारी चीज़ें इसमें ऐड हैं। तो चलिए झटपट से बना लेते हैं। अभी मैं नहाई नहीं हूँ, बेबी लेटा हुआ है, रो रहा है बार बार, और पतिदेव गए हैं नहाने के लिए, तो हमने टीवी ऑन कर दी है तो वो टीवी देख रहा है। तो उसके बाद मेरा और जो काम है ना उसको करूँगी, पहले पतिदेव को भेज देती हूँ ऑफिस। चलो गैस भी धुआं छोड़ने लगा।
तो पतिदेव अभी ऑफ़िस से आए नहीं हैं, बेबी के पास मैंने लक्ष्य को बिठा दिया है। लक्ष्य बोल रहा था पाव भाजी की बहुत टाइम से तो कल अनिल पाव लेके आ गए थे तो कल मैंने भेलपूरी बनाई थी। तो आज बनाने जा रही हूँ मैं पाव भाजी। सुबह मैं बना नहीं सकती थी क्योंकि गरम गरम ही अच्छी लगती है, शाम के टाइम ही पाव भाजी अच्छी लगती है। तो मैंने आलू ये सारी चीज़ें कट करके रख ली है, टमाटर, प्याज, अदरक वगैरह, ये सारी चीज़ें, हरी मिर्ची वगैरह। और ऊपर से डालने के लिए प्याज भी कट करके रख दी है। बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था, चाय भी बनाई थी और पतिदेव के लिए मैंने चाय रख दी है तो गर्म कर दूँगी। लक्ष्य ने पी ली, मैंने पी ली और बेबी को भी मुझे दूध फिर से पिलाना है क्योंकि अभी वो खेल रहा है, रो, रोता है वो, पता नहीं क्यों ज़्यादा नहीं खेल पाता अभी इस टाइम पे। तो चलिए हम बना लेते हैं भाजी, फिर उसके बाद पाव तो गर्मा गर्म तभी सेक देंगे, अनिल सेक देंगे, पाव तो पाव का टेंशन नहीं है। तो अभी मैंने इनको कॉल किया था तो ये बोल रहे हैं मैं आता हूँ पाँच मिनट में आ जाऊँगा मैं। तो पाँच मिनट में ये आ जाएँगे, फिर ये करेंगे पूजा, क्योंकि मैं बेबी की पॉटी वगैरह साफ़ करती हूँ, फिर मैं नहीं करती, क्योंकि वो पॉटी वगैरह कर लेता है ना तो फिर मैं पूजा नहीं करती हूँ, मैं ऐसे ही हाथ जोड़ लेती हूँ भगवान के, माता रानी के। तो चलिए बना लेते हैं हम लोग पाव भाजी, इसमें डालते हैं ऑयल। और पाव भाजी की रेसिपी मैंने, भाजी की रेसिपी मैंने बहुत ब्लॉग में शेयर कर दी है, अब मैं झटपट से बना लेती हूँ। बेबी की आवाज़ आपको आ रही होगी। फाइनली भाजी बन के हो चुकी है तैयार, मैं खा लेती हूँ।
तो अभी हो रहा है इवनिंग का समय और जैसे ही ऑफ़िस से आते हैं, हाथ पैर धुल के डायरेक्ट ये Laddu के पास आ जाते हैं और इसको भी बड़ा मज़ा आता है अपने पापा के साथ। और पता है इसको ना बातें करने में अभी मज़ा आने लगा है, इससे कोई बातें करता है तो ये भी बात करने की कोशिश करता है। आ, तो इसकी बहुत सारी एक्टिविटी हैं जो ये करने लगा है अभी, जैसे कि हाथ से पैरों को पकड़ता है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया, देखो कैसे पकड़ रहा है। अभी तो सॉक्स पहने हुआ है, जब मैं सॉक्स निकाल देती हूँ ना तो उंगलियों को पकड़ता है, बट अभी सर्दियों का सीज़न है ना तो हम लोग ऐसे बिना कपड़े के भी नहीं रख सकते, इसलिए अगर अब गर्मियाँ होती तो और ज़्यादा करता, क्योंकि बच्चा ना सर्दियों में एकदम बंद के रहता है, कंबल वगैरह में बहुत कम हम वो लोग ओपन करते हैं इसलिए। तो ये छोटे छोटे मूवमेंट्स हैं ना, उनको मैं कैप्चर कर लेती हूँ और मुझे इतनी मिसमिसी आती है ना बहुत ज़्यादा इस पर।
करो।
Laddu
करो। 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 नहीं।
बेटा बेटा मम्मा के पास आओ, बेटा बेटा बेटा, ओ बेटा।
ये मेरा बच्चा राजा बाबू। गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो अभी आप लोग देख सकते हो मॉर्निंग का समय हो रहा है और हमारी बिल्डिंग में चल रहा है ये पेंट का काम। कुछ ना कुछ होता ही रहता है। जब हम घर गए थे ना उसके बाद से ही स्टार्ट हो गया था। तो अभी ये बाहर रेलिंग पे कलर कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा धूल हो जाती है आगे वाली रेलिंग पे। और ये वाला ब्लॉग मेरा आठ दस दिन का है, तो अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना।